वीडियो शुरू करने से पहले जल्दी से सब्सक्राइब कर ले मदूरी मा को ताकि हमारी आने वाले वीडियो आप तक जल्द से जल्द पोहुच सके सूर्या देव को ऐसे जल गलती से भी मत चढ़ाना सूर्या देव होते हैं क्रोधित पूरे परिवार को लगता है पाप इसके साथ हम जानेंगे कुछ ऐसे कारियों के बारे में जो अगर आपके घर में भी प्रती दिन किये जाते हैं तो आप बनते हैं धन्वान मा लक्षमी ऐसे लोगों का साथ कभी भी नहीं छोड़ती तो पूरी जानकारी के लिए इस वीडियो को अंतक जरूर देखिएगा नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बर फिट से दोस्तों सची शुद्धा से कमेंस में जरूर लिखे हर हर महादेव जै सूर्यदेव दोस्तों ऐसी तीन ओर्तों को सूर्यदेव को जल कभी भी नहीं चढ़ाना चाहिए पूरा परिवार बरबाद हो जाता है पती का जीवन नष्ट हो जाता है घर में आती है गरीबी साथ ही साथ जानिए सूर्यदेव को जल चढ़ाते समय कौन कौन सी सावधानी बटनी चाहिए दोस्तों जिस व्यक्ति पर सूर्यदेव की कृपा पड़ जाए उसे अमीर होते देर बिलकुल भी नहीं लगती व्यक्ति की कुंडली में राहू के तुशनी भी हो जाते हैं प्रसंग वो व्यक्ति हो जाता है माला माल लेकिन क्या आप जानते हैं कि तीन ऐसी ओर्तों को सूर्यदेव को कभी भी जल नहीं चढ़ाना चाहिए परिवार नश्ट हो जाता है साथ ही साथ ये भी जानिए कि सूर्य देव को जल चढ़ाते समय कौन-कौन सी साफधानिया बटनी चाहिए तो चलिए जानते हैं लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्टे की वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकल जरूर प्रेस कर लें दोस्तों नमबर एक सूर्य देव को जल चढ़ाते समय वो जल आपके पैरों में गिरता है तो ये बहुत ही अशुब होता है सूर्य देव को जल चढ़ाते समय हमेशा याद रहे कि वो जल आपके पैरों में कभी भी ना गिरे साथ ही साथ सूर्य देव को जल चढ़ाते समय ओम सूर्याय नमहय का जब पवश्य करें सूर्य देव बहुत प्रसंद होते हैं नमबर दो, भूल से भी ये गलती कभी ना करें, बिना स्नान किये सूर्यादेव को जल कभी भी भी ना चढ़ाएं। इस से हिंदु धर्म का अपमान माना जाता है। हमेशा याद रहे सूर्यादेव को जल आप जब भी चढ़ाएंगे तो आपके पैरों में चपल कभी भी नहीं होनी चाहिए। तो उस जल में फूल आदी अवश्य होना चाहिए। खाली पानी सूर्यादेव को कभी भी अरपित ना करें। हफते के रवीवार के दिल सूर्यादेव को जल अवश्य चढ़ाना चाहिए। फिर चाहे आप बाकी दिन चढ़ाएं या ना चढ़ाएं लेकिन रवीवार को जल चढ़ाना कभी भी ना भूले। क्योंकि रवीवार सूर्यादेव को समर्पित है। फेरे आपके नहीं हुए हैं तो आप सूर्यादेव को जल नहीं चढ़ा सकते। साथ ही साथ पूजा पाट वगेरे भी नहीं कर सकते। ऐसे में जिस भी व्यक्ति के मन में दुष्ट विचार आते हैं गंदे विचार आते हैं जो गरीबों पर अत्याचार करता हो तो उसे इश्वर के आराधना नहीं करनी चाहिए उल्टा उस व्यक्ति को पाप का भागी दार बनना पड़ता है ऐसा व्यक्ति सूर्यदेव को जल कभी भी ना चड़ाए दोस्तों कई बार लोग ऐसा महसूस करते हैं कि काफी परीशरम और प्रेतन करने के बाद भी धन नहीं मिलता या मन चाही सफलता नहीं मिलती कभी महनत के अनुसार आपको पैसे नहीं मिलते तो कभी मन माफिक नौकरी नहीं मिलती व्यापार है तो व चैनी घबराहट बनी रहती है हो सकता है आपको अनावश्यक डर सताता हो आखिर ऐसा क्यूं दोस्तों इन सभी तरहां की समस्याओं के समाधान के लिए आज हम आपको ऐसे उपाए बताएंगे जो आपकी दिलों दिमाग को शांत तो रखेंगे ही साथ ही प्रगती के द्वार खोल कर धन की कमी को भी दूर करेंगे परिवार में फिर से खुशियां लोटाएंगी दोस्तों सुगंद का जीवन में बहुत महत्व है सुगंद में भी इत्र की सुगंद हो तो कहना ही क्या जरूरी नहीं है के शरीर और कपड़ों पर सुगंद का इस्तमाल करें आप जहां शान्ती होती है वहां खुशाली अपने आप आ जाती है तो दोस्तों अपने घर में सुगंद का अच्छे से प्रबंद करें आप इसके लिए रूम फ्रेशनस का इस्तमाल कर सकते हैं लेकिन अगर आप अपने घर में सुगंद धूप बत्ती का अगर बत्ती का इस्त करें कभी-कभी आपको व्रत भी जरूर करना चाहिए दोस्तों व्रत केवल और केवल धार्मिक द्रिश्टी कौन से ही नहीं बलके आपके स्वास्ते के लिए अच्छा है कभी-कभी अगर आप रखते हैं तो इससे आपकी पूरी बॉड़ी डी टॉक्स हो जाती है तो आप अ घर में पोचा नहीं लगाना चाहिए घर की सारी नाकारात्मक उज्जा समाप्त होकर घर में जगड़े भी नहीं होते और मा लक्षमी का स्थाय रूप से आपके घर में वास होता है नमबर दो घर में मोर पंक रखें इससे भी वास्तु दोश दूर होता है माना जाता है कि घर के दक्षिन पुरवी कोने में मोर का पंक लगाने से भी घर में बर्कत बढ़ती है अगर मोर पंक को घर के उत्तरी पश्ची में कोने में रखेंगे तो जहरीले जानवरों का भे नहीं रहता अपनी जेब या डाइरी में मोरपंख रखने से राहू दोश से आपको मुक्ती मिलेगी इसलिए आप हमेशा आपने पास मोरपंख जरूर रखें घर में तयार भोजन की प्रथम रोटी गाए को और अंतिम रोटी कुत्ते को नियम से खिलानी चाहिए इसके अलावा प्रतिदेन पक्षियों और चीटियों के लिए भोजन पानी की व्यवस्ता करें ये आपको रोजाना करना चाहिए पूजा घर में तो आम तोर पर सभी लोग देवी लक्षमी की तस्वीर या मुर्ती रखते हैं लेकिन रसोई घर में मा लक्षमी की तस्वीर कम ही लोग लगाते हैं जबकि रसोई घर से ही आपके घर का बजट जुड़ा है इसलिए देवी लक्षमी की एक तस्वीर रसोई घर में भी जरूर लगा कर रखें देवी अनपुर्णा को अन और भंडार की देवी कहा गया है शास्तरों के अनुसार जिस घर में मा अनपुर्णा की कृपा रहती है उस घर में कभी भी अनधन की कमी नहीं रहती इसलिए मा लक्षमी के साथ साथ देवी अनपुर्णा को भी अपने रसोई घर में स्थान दीजिए इन दोनों देवियों की नियमत सुभा और शाम रसोई घर में पूजा करें और धूप दीप दिखाएं इससे आपका भंडा में शामिल कर ले के हर दिन एक रोटी गुड के साथ गाएं को खिलाएं अगर सुभा सुभा गाएं द्वार पर आ जाये तो उसे रोटी या हरा चारा जरूर खिलाएं इससे आपकी आर्थिक सिथी बहतर होगी गाएं के अलावा कुता भी ऐसा जीव है जिसे नियमित भाव दूर होते हैं इससे पितरू की भी संतुष्टी होती है और घर में अनधन मालक्ष्मी का वास हमेशा बना रहता है याने आपकी कमाई में बरकत होती है नमबर च्छे बड़े बुजर्गा का मानना है कि आप कितनी भी कमाई कर ले अगर देवता प्रसंद नहीं इसके बाद सबसे पहले कुछ अगनी में डालने से अगनी देव भख़ लग भोग लग जाता है तक कुछ पहुच्च जाता है यही कारण है कि शास्त्रों में कहा गया है कि भोजन हमेशा शुद्ध होकर बनाना चाहिए इसलिए इस झाले आते सब से कि भोजन बनाने के बाद किसी को परोसने से पहले कुछ हिस्सा निकाल कर भगवान को प्रसाइद के रूप में अर्पित कर दें। इसके बाद घर के सदस्यों को भोजन पर उसें तो दोस्त आप को वीडियो कैसा लगा हमें कमंश में जरूर बताएं इस वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बैल आइकल जरूर प्रेस कर ले जल्द मुलाकात होगी अगली वीडियो में हर हर महादेव जै महाकाल